ममता जी को मैं खुली चुनोती देता हूँ, इस कानून की धारा में से किसी की नागरिक्ता छिनने की एक धारा, वो बता दे सारोजनिकृप से, वो खौप पैदा कर रही है, ममता जी इसको मत रोकिये, करने जैसा काम है, गुसपेट रोकिये, उनको नागरिक्ता देने का वि चीफ मिनिस्टर ने कहा है कि BJP जो है ये हिंदू मुसल्मान का खेल कर रहे हैं और उन्होंने का ओडियन्स को कहा कि आपकी प्रॉपटियां छिन जाएंगी, आपके बच्चों का एजुकेशन खतम हो जाएगा, आपको डिटेंशन कैम्प में भेज दिया जाएगा और डिट आपके इस कारेक्रम के माध्यम से करना चाहता हूँ, पुलिटिक्स करने के हजारों मंच है, प्लीज बंगलादेश से आयोए बंगाली हिंदू का अहित मत करिये, आप खुद बंगाली हैं, बंगलादेश से जो बंगाली हिंदू आये हैं, इनको नागरिक्ता देने के लि इस कानून की धारा में से किसी की नागरिक्ता छिनने की एक धारा वो बता दे सारवजनिकृप से, वो खौप पैदा कर रही है, हिंदू और मुसल्मानों के बीच में विखवाद कराना चाहती है, अपनी वोट बेंक का कॉंसुल्डेशन करना चाहती है, ममता जी इसको मत रो कि नहीं रोक रही है, वो नहीं कर रही है, आप हमें कॉपरेट नहीं करें, आसाम में कम्प्रेट गुस्पेट रोक गए, क्विए भारतियो जनता पार्टी का सासना है, किस तादाद तक गुस्पेट हुआ है, और कब से हो रहा है, देखें, इसके अधिकरूत आंकडे सरकार आएगी और हम इसको कड़ाई से रोकेंगे इसी लिए तो आपको चानक क्या चानक क्या कहते हैं पॉलिटिक्स नहीं नहीं मैं मानता हूं कि अगर इसी प्रकार की पॉलिटिक्स आप करेंगे इतने महतवपून राष्टिय सुरक्षा के मुद्दे के साथ एपीस्मेंट की पॉलिटिक्स करकर घुसपैट होने देंगे जो सरनार्थ ही आया है उनको नागरिता देने का विरोध करेंगे तो जनता आपके साथ नहीं रहेगी ममता जी को सरनार्थ ही और घुसपैट ये दो सब्दक के बीच का अंतर ही मालूम नहीं है मालूम नहीं है या जान के नहीं कर रही है अब मैं तो जो बोलती है वो सच मानता हूँ इसलिए कह रहा हूँ मालूम नहीं